विल्कम बाक इन ब्लॉग विया जिद्धी परिंदे गुलमर गंडोला में आपका स्वागत है और हम हैं अभी कश्मीर की वादियों में और आपके हैं पहुंच गंडोला में गंडोला पहुंचने के लिए सबसे बेस्ट चीज होगी प्राइवेट कैप करें वह सबसे बेस् करें और उसके बाद आप चलते हैं गंडोला की तरफ और अगर आप चाहते हैं कि टूरिस्ट गाईड आपके साथ चले तो गाईड के चार्ज हैं चार्ज हैं 200 से 300 कोई 1000 बोलेगा कोई 1500 कोई 500 बोलेगा उसमें मत मसना 200 या 300 इस से दिक उपर मत दिना चला बर्फ से ढकी चोटियां खुबसूरत कोटेज और पानी पर बैते शिकारे यह तमाम खासियत कश्मीर को धर्थी का स्वर्ग बनाती हैं और इस स्वर्ग में एक अच्छा साथ डेस्टिनिशन है गुलमर्ग सबसे पहले बात करते हैं श्री नगर से गुलमर्ग पहुंचे साधेती निजार तक रहेगा हां ड्राइबर और फ्यूल इसे में इंक्लूड होता है गुलमर्ग कश्मीर के बारमुले जिले में श्तित हैं गुलमर्ग ज्याने की फूलो की वादी गुलमर्ग में टूरिस्ट के लिए सबसे आकशन का केंदर है गंडोला रोप पे आपको टैक्सी गंडोला के स्टेशन से लगवग एक किलोमेटर पहले ही उतार देती है नॉर्मल डेज में आपको आटो मिल जाता है जिसका किराया 20 रुपे परहेड होता है और जब स्नो फॉल होता है तब वहाँ पे आपको स्टेशन तक जाने के लिए घोड़े फैसलिटी मिल जाती है वहाँ पे आप बार्गेन कर सकते हैं आपको टिकट काउंटर पे टिकट मिल जाएगा लेकिन आपके लिए सबसे अच्छा होगा कि आप ऑनलाइन टिकट बुक करके ही जाए और 10 बजे के पहले आप गंडोला इस्टेशन पे पहुँच जाए अदर्वाइस आपक पंदर मिनट का समय लगता है फेस्टू तक पहुँचने के लिए लगबग 30 मिनट का समय लगता है गुल्मर्ग घूमने का सबसे अच्छा समय दिसंबर से जून तक होता है जहां आपको बर्फ देखने को मिलती है आपको बता दूं कि गुल्मर्ग का असली नाम गौरी मर सौर्ट है कि अच्छा है यह देखिए सब रोपे हवा में जूल रहा हम लोग की हवा में जूल रहा है अब नीचे जाएंगे कि नहीं जाएंगे पता नहीं हाँ आप चला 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 हम आगे हैं गुल्मर कंडोला से उपर अब देखते हैं यहाँ पर क्या क्या है फेज वन यह दिस फेज वन कि मैं आपको चीज बता रहो यहाँ पर बहुत सारे लोग मिल जाएंगे गिंबल दिये हुए और वो आपको पचास से पर में रील बनागे दे रहे हैं तो आप रील बनवा सकते हैं बहुत सारी चेमने बात पर आते हैं यह हैं आपका गंडोला का स्टेशन और जब स्नो ग तक चला जाता है बरफ के अंदर हम लोग जब आयते तो यह जो आप बेंच यह जो शेट देख रहे हैं बैठने के लिए शेट का ऊपर का माला से दिख रहा था और यह फ़स्टेश और वह उपर देखिए सब्सक्राइब करेंगे रहा होगा वह सेगंड फेज अभी आप सेगंड फेज में देख सकते हैं बादल और जब यहां पर सब्सक्राइब तरफ देखते हैं यहां पर कुछ खाने पीने को है या नहीं है दो सेड़ाप करीकर सब्सक्राइब दोसो पचास यह फोर फिप्टी बढ़िया है कितना लेंगे घोड़े का वाटरफॉल खिलन मर्ग क्या पेपर ट्रीज इसका कितना चार्ज जाएगा यह तीन जगा तक रहेंगे चलेगा यहां पे जब बादल आते हैं इधर का टेंप्रेचर डाउन हो गया और उस तरफ लाइट हो गई बहुत ज्यादा रोष्णी होगी बहुत अच्छा दिखता है और ठंडी के मौसम में जब स्नौ फॉलत है यकीन मानिए अगर आप नहीं आएं गुलमर् यहां पे गंडोला से यकीन मानिए एक बार स्नौ फॉल में आई है आपको लग जाएगी एक ही बार में सर आप लोग उदर से आ रहे हैं मैंने हम भोगे इंटर आप अच्छा गाइड जो नीचे मिलेंगे आपको वो चार्जिस बोलेंगे अपने 900,000 रुपए आपको आपको उपर के चैपॉइंट दिखाएंगे आपके साथ पूरे दिन रहेंगे जब तक आप रहेंगे और उनका गंडोला का कोई चार्जवाज हमें नहीं पे करना होता है वो उनका खुद का लुकाउंट होता है उसके बाद अगर आपको ऐसा लगता है ना कि आप गंडो यहां उपर आपको वैसे तो यहां पर घोड़े हैं आप घोड़ा कर लीजिए पॉइंट के लिए अगर आप वॉक नहीं कर सकते इतना इतना इट डिपेंट्स ऑन यू कि आप कितना बाग नहीं कर पाते हैं आपकी पॉकिट क्या अलाउट करती है सब कुछ उसके उपर ड ठीक है भले थोड़ा से डिस्टेंस है बट वहां जाओंगा और यह है आपका गंडोला फेज वन का स्टेशन अगर उपर वाले ने अग्या दी और आप लोग का प्यार रहा तो हम लोग फिर से स्नोफॉल में आएंगा हर चीज के चार्जिस हम बताएंगे आप कमेंट अब हमें हलके ठंडी लग रही है वहां पर गर्मी थी लेकिन यहां पर आते क्सान्त हलके ठंडी लगने लगी यह कह सकते हैं कि वादियों और घटाओं में कब कैसा सीजन होगा और सीजन कितनी जल्दी चेंज आता है यह देखिए इस तरह पूरे बादल है ऐसा लग रहा है और बारिश होई तो हमें भागने के लिए को जगर नहीं को भींगना तय है यह आपको पीले और नीले पॉलिफिन में धका हुआ दिख रहा होगा यह जट स्की जब यह बरफ में धक जाता है दस फिट बंदर फिट बीस फिट बरफ हो जाता तो यही जट स्की यहां की हरणक होती है जैट स्कीज्नी स्कोटर इसकी यह जब यहां की रहनक होती है और एक र्ल चीज देखिए इस जीज को मैं बताना भूलकि आपको यह सिंगल सीटर शबी इंग होगे तो अलग से दिख रहे होंगे फेस टूपे जाते हैं और उस पर पब्लिक नहीं बैठती उस पर वह लोग बैठते हैं जो कि करने आते हैं यहां पर चोटे छोटे रेस्टोरेंट्स हैं धावा है चलिए वहां देखते हैं कुछ खानी को मिलता है क्या दो आप मेरे पीछे दे और आलू पराठा 50-80 इस इंडिपेंडन काटिग्री है यहां पर पूरा अपना लंच भी कर सकते हैं अगर आप गुलमर्ग में गंडोला से उपर पूरा डेस पैंड करने वाले तो यहां पर आप लंच कर सकते हैं लंच में यहां पर 250-300 से एक आपको वेजटेविल्स और प पाती पाती पराठा सब कुछ मिल जाएगा तो आप इस तरह से अपना यहां पर लंच कर सकते हैं चाहें तो स्नैक्स ले सकते हैं तो चलिए हम लंच करेंगे गंडोला से नीचे उतर के गुलमर्ग में तो बने रहे हैं हमारे साथ आपको बता दूए प्रिकॉसिंस के तौर पर अगर आप गंडोला लेके उपर आ रहे हैं तो आप सबसे पहले तो एक वाटर बॉटर ले लिजी अपने पास चार्जेश भी जादा होंगे नीचे टुएंटी रुपीज का मिलेगा तो उपर 40 रुपीज का मिलेगा बट आपको डिफ्रेंस इतना है कि आहां पर वोप्र कर के जाना पड़ेगा उसके बाद ही यह मिलेगा चोट चोटे इस तरह से चोकलेट रखी अपने साथ अगर आ और एको सकता हमें को सई अपल में पाफ ले चलिए तो इस तरह ऑफ ले के चलियेजे अगे चलते हैं तुलो कर होता है चलिए एक हई तीकेट प्राइज है उसको आप कितना वसूल फूरी पैसा तो नेचर बात है नेचर वादियों के बीच में पैसा हमेशा कम्प्लीट होता है तो हमेशा की तरह वही कहूंगी कि अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजें वीडियो को लाइक कर लिजें घंटी ज़रूर दवालेचे चलिए फिर हम शेक्तर वही कहूंगा ना किसी को टेंशन दो ना किसी की टेंशन दो बात बात बाते उपर वाला सब देख लेगा चलिए वीडियो को करते है राप आप मिलते हैं नेक्स वीडियो है बाबाई